गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं किडनी स्टोन्स के बारे में कि ये किडनी में जो स्टोन्स होते हैं वो किस तरह से बनते हैं और इनके बनने की मेन वजह क्या होती है और साथ ही इसके लक्षण के बारे में बात करेंगे और इसी के साथ हम बात करेंगे इसके ट्रीटमेंट के बारे में, इसके इलाज के बारे में कि आखिर हमें इसका किस तरह से इलाज और बचाव करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, लेकिन आपको जल्दी से आपको बता दें कि ये जो किडनी का जो स्टोन होता है वो किस तरह से बनता है। देखिए दोस्तों, यह हमारे किडनीज़ में मिनरल और, और सोडियम से बने क्रिस्टल्स होते हैं। जब भी जब यूरिन में कैल्शियम ऑक्सीलेट, यूरिक एसिड और सिस्टिन जैसे कुछ पदार्थों का कंसंट्रेशन बढ़ने लगता है तो वो क्रिस्टल बनाने लगते हैं जो कि गुर्दे में जुड़ने लगते हैं और धीरे-धीरे आकार बड़ा होकर ये पथरी का रूप ले लेता है। तो चलिए दोस्तों अब जानते हैं इसके कुछ लक्षण, जैसे टॉयलेट में जलन होना, खून आना, कम टॉयलेट जाना या ज़्यादा जाना, दिल का कच्चा होना, पेट में दर्द, कमज़ोरी महसूस होना, तो ये सब इसके लक्षण होते हैं। आप जानते हैं कि किडनी में जो स्टोन बनते हैं उनके बनने की मेन वजह क्या होती है। सबसे पहली वजह है पानी का कम पीना। शरीर में पथरी की कमी का मुख्य कारण होता है पानी का कम पीना। कहा गया है कि जल ही जीवन होता है। हमारे शरीर के लिए पानी बहुत ज़रूरी है। जो लोग कम पानी पीते हैं उनकी किडनीज़ में पथरी बनने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, पानी ज़्यादा पीजिए, क्योंकि पानी ही हर बीमारियों का इलाज माना जाता है। क्योंकि पानी कम पीना ही, पानी कम पीने से आपका डाइजेशन भी ख़राब रह सकता है और उसी के साथ आपको किडनी में पथरी की प्रॉब्लम भी हो सकती है। दूसरा ऑप्शन है, दूसरा, दूसरी वजह है खाना। हमें समय पे सही भोजन करना चाहिए। जो लोग अपनी डाइट में बहुत ज़्यादा प्रोटीन की मात्रा और नमक और चीनी का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं तो इससे किडनी स्टोन होने का खतरा अधिक बढ़ा रहता है। जो लोग ज़्यादा नमक खाते हैं उन्हें भी किडनी, किडनी में पथरी होने की बीमारी हो सकती है। तीसरा है मोटापा। आजकल के खान पान से मोटापा आम बात हो चुकी है, लेकिन मोटापा ही सभी बीमारियों की जड़ माना जाता है। मोटापे की वजह से मास इंडेक्स बढ़ जाता है और इसमें किडनी की जो पथरी होती है उसके होने के खतरे बढ़ जाते हैं। तो ध्यान रहे कि अपना वज़न हमेशा कंट्रोल में रखें और वज़न को ना बढ़ने दें। इसके बाद बात करते हैं कुछ घरेलू उपाय की, जैस जिस तरह की देखिए दोस्तों, ये जो बचाव है वो दो तीन तरह के होते हैं। जिस तरह की कुछ लोगों में किडनी, किडनी में अगर पथरी है तो, और दूसरा है अगर किडनी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, जिन लोगों के पथरी कभी भी नहीं बननी बनी है उनके लिए, और जिनकी बन के निकल चुकी है किडनीज़ में पथरी, जो कई बार क्या होता है टॉयलेट के रास्ते निकल जाती है, तो आपने किस तरह से परहेज करना है। पहला परहेज है उन लोगों के लिए जिनके किडनी में अभी पथरी है, उन्होंने बहुत सी चीज़ों का परहेज करना है। जैसे कुछ सब्जियां हैं, जैसे साबुत अनाज, पालक, टमाटर, बैंगन, भिंडी, ज़्यादातर जिनमें बीज होते हैं, इन सब्जियों से आप परहेज करें, इनका सेवन बिल्कुल ना करें।
दूसरा ऑप्शन है बचाव का, जिन लोगों को पथरी बिल्कुल भी नहीं है वो लोग हमेशा पानी पीते रहें ज़्यादा और विटामिन डी और कैल्शियम का थोड़ा कम प्रयोग करें, क्योंकि इस इनका ज़्यादा सेवन करने से किडनी में पथरी बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं, बल्कि बने रहते हैं। और जो तीसरा हमारा बचाव है वो उन पेशेंट्स के लिए है जिनकी पथरियां बन के निकल चुकी हैं, उनको ये लाइफ टाइम इन चीज़ों का परहेज़ करना है। जैसे मैंने आपको सब्जियां बताई हैं, बीज वाली सब्जियां, पालक, बैंगन, भिंडी, साबुत अनाज, पालक, इन सभी और दूध से बनी चीज़ें, कैल्शियम से बनी चीज़ें, इन चीज़ों का आपने लाइफ टाइम हमेशा के लिए परहेज़ करना है। क्योंकि क्या होता है, कई बार पथरी बन के निकलने के बाद भी क्या होता है कि कुछ लोग इन चीज़ों का सेवन शुरू कर देते हैं और फिर से वही स्टोन्स की प्रॉब्लम फिर से हो जाती है। तो आप इन चीज़ों का, इन बातों का ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा। आई होप कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, क्योंकि ये जो मैंने आपको बातें बताई हैं प्लीज़ इनको फॉलो कीजिए और हो सकता है कि आपकी किडनी इन सब बातों को फॉलो करने के बाद एकदम स्वस्थ रहे। और जिनके किडनीज़ में स्टोन है उनको भी अपना अच्छा ध्यान रखना चाहिए और पानी ज़्यादा पिएँ और तंदुरुस्त रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।